नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Maverick automation में स्वागत है। आज के इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम चेक करेंगे timers के बारे में। बेसिकली जो timers होते हैं वो टाइम डिले प्रोवाइड कराने के काम में आते हैं। कहीं पे भी किसी भी प्रोसेस के अंदर हमें PLC के थ्रू टाइमिंग पल्सेस जनरेट करनी है कि पर्टिकुलर let suppose एक आउटपुट इंडिकेटर है हमारे पास, वो 5 सेकंड्स के लिए ऑपरेट हो या 5 सेकंड्स के बाद ऑपरेट हो, तो ऐसी कंडीशंस में हम यहाँ पे PLC logic के अंदर timers का हम इस्तेमाल करते हैं। जनरली जो timers हैं सिंगल ऑपरेशन के लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं, या कहीं पे सीक्वेंसिंग का प्रोसेस चल रहा है वहाँ हम इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर कहीं साइक्लिक प्रोसेस चल रहा है then हम वहाँ पे timers का इस्तेमाल कर सकते हैं। ओमरॉन में दो तरीके के timers हैं, T on and RTO, that is timer on delay and retentive timer on delay. और जनरल PLC में एक और timer होता है टी ऑफ timer, उसको हम यहाँ पे with the help of T on timer बना सकते हैं लॉजिकली। तो जो timer ऑन डिले है वो जैसे नाम सजेस्ट कर रहा है timer ऑन होगा कुछ डिले के बाद। That means कि जो timer की कॉइलिंग जो होगी वो एक्टिव होगी जब उसका एक प्रोसेस जितना भी जो हमने डिले प्रोवाइड किया था वो जब कंप्लीट हो जाएगा तभी उसकी जो कॉइल है वो ऑपरेट होगी। बेसिकली timers में हमारे पास 4 फंक्शंस होते हैं। फर्स्ट है एड्रेसिंग, सेकंड है टाइम बेस, थर्ड है प्रीसेट वैल्यू, फोर्थ है एक्यूमुलेटर। फर्स्ट फील्ड में हमें timer की एड्रेसिंग करनी होती है कि हमें किस तरीके का timer और कितने नंबर्स तक का timer चाहिए। जैसे timer 1 चाहिए या timer 2 चाहिए, timer 3 चाहिए, कौन सा timer चाहिए वो हम यहाँ पे फर्स्ट एड्रेसिंग करेंगे। सेकंड टाइम बेस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि किसी भी प्रोसेस को चलाने के लिए सबसे फर्स्ट इंपॉर्टेंट है टाइम बेस। That means कि हमें जो timer है वो सेकंड्स में चलाना है, मिली सेकंड्स में चलाना है। बेसिकली 100 मिली सेकेंड्स, 10 मिली सेकेंड्स, 1 सेकेंड, ये सारे टाइम बेसिस अवेलेबल है। प्रीसेट की जो वैल्यू होगी वो एक्चुअली टाइम बेस के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पे सिलेक्शन करना होगा। Let suppose कि हमारे पास टाइम बेस है 100 मिली सेकेंड्स और मुझे एक timer को 10 सेकेंड्स के लिए ऑपरेट करना है, तो जो डिले है उस जो फॉर्मूला बनेगा हमारा वो रहेगा delay is equal to preset value into time base. तो डिले हमारा 10 सेकेंड्स है, equal to preset value into time base जो हमारा 100 मिली सेकेंड्स है। तो अगर इसको हम कैलकुलेट करते हैं तो रिजल्ट हमारा 100 आएगा। जैसे कि 100 डिवाइडेड बाय 1000 इंटू कितना मल्टीप्लाई करें जो हमें रिजल्ट 10 मिले। तो 100 डिवाइडेड बाय 1000 इंटू 100 अगर हम करते हैं तो रिजल्टेंट हमें 10 मिलता है। और फोर्थ फील्ड होता है एक्यूमुलेटर, जो कि प्रेजेंट स्टेटस को शो करता रहेगा timer पे कि timer कितना चल चुका है। कि जैसे कि जो हमने 10 सेकंड्स डिले दिया है उस 10 सेकंड्स में से कितना प्रीसेट वैल्यू ऑलरेडी कंज्यूम हो गया है वो हमें पता चल पाएगा। और timers में दो बिट्स होती हैं एक्चुअली। अगर हमें कोई भी प्रोसेस को एक्टिव करना है तो timers में दो बिट्स होंगी, TT and DN, timer timing bit and done bit. अगर हम फिजिकल timers की अगर हम बात करें तो वहाँ पे भी हमारे पास दो बिट्स होती हैं, एक NC और एक NO। NC जो बिट है वो तब तक एक्टिव रहती है जब तक टाइमिंग कंप्लीट ना हो जाए। जैसे टाइमिंग कंप्लीट होती है तो NO bit operate हो जाती है। तो जो NC bit है वो एक्चुअली TT bit है, timer timing bit. That mean कि जब तक हमारा timer टाइमिंग कर रहा है तब तक के लिए वो ऑपरेट रहती है, और जो NO है वो टाइमिंग कंप्लीशन के बाद ऑपरेट होती है। तो उसी तरीके से PLC के अंदर भी दो बिट्स होती हैं timer की, एक कहलाती है TT bit और एक कहलाती है डन बिट। तो आइए फर्स्ट हम एक timer को चेक करते हैं, टी ऑन timer को। तो फर्स्ट हम एक इनपुट लेंगे 0.0 और जो timer ब्लॉक है वो न्यू PLC instruction block में मिलेगा हमें। तो ओमरॉन के अंदर जो timer की एड्रेसिंग है वो है TIM space, जो timer नंबर होगा वो 0 से लेकर 255 तक अवेलेबल है। तो ये आपके या प्रोग्रामर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कौन सा timer नंबर इस्तेमाल करने वाला है। Let suppose हम करते हैं T4:0 space. अब हमें कितनी देर के लिए timer चलाना है वो हम यहाँ पे प्रीसेट वैल्यू डालेंगे, that is total delay #100। तो अभी हमारे पास जो timer आया उसका जो टाइम बेस है वो 100 मिली सेकेंड का है, timer नंबर T0 है और जो वैल्यू दी है वो हमने 100 मिली सेकेंड। तो एक बार इसको वेरीफाई करते हैं।
और रन करते हैं। तो जैसे हम रन करते हैं तो जो timer है वो टुवर्ड्स 0 ऑपरेट होगा, that is total 10 seconds के लिए ही ऑपरेटेड रहेगा। आफ्टर 10 सेकेंड्स वो कंप्लीट हो जाएगा। तो जो timer होते हैं ऑन डिले टाइमर्स, यहाँ पे देखिए जब तक वो timer टाइमिंग कर रहा है तो timer की कॉइल एक्टिव नहीं है। जैसे टाइमिंग कंप्लीट होगी तो timer की कॉइल एक्टिव होगी, तो इसलिए इसका नाम है timer ऑन डिले। और अगर हमें इस timer के थ्रू कुछ आउटपुट एक्टिव कराना है तो उसके लिए हमें एक आउटपुट लेना होगा 100.0। अब इस आउटपुट को मुझे ऑपरेट करना है सिर्फ 10 सेकंड के लिए, तो हम यहाँ पे TT bit का इस्तेमाल करेंगे। तो जैसे timer फिजिकल timers में जो TT bit होती है वो NC होती है, तो हम यहाँ पर timer नंबर लिखेंगे T और timer 0 उसका नंबर एंड कनेक्ट करेंगे। अगर हम इस तरीके से करके डाउनलोड अगर हम करते हैं तो यहाँ पे जो NC bit है वो एज अ स्विच काम कर रहा है। जब तक timer टाइमिंग नहीं स्टार्ट करेगा तब तक वो एज अ स्विच कंसिडर होगा। जैसे हम यहाँ से ऑपरेट करते हैं, जैसे टाइमिंग कंप्लीट होगी तभी वो प्रोसेस एक्टिव हो पाएगा या डीएक्टिव हो पाएगा। तो इस प्रोसेस से अगर हमें बचना है कि स्टार्टिंग में ही हमें आउटपुट नहीं चाहिए, जब तक हम स्विच ऑन ना करें तब तक आउटपुट एक्टिव ना हो, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसको इंटरलॉक करेंगे विद this input या फिर किसी और अदर इनपुट के साथ। जैसे स्विच ऑन करते हैं तो देखिए जब जब हम स्विच ऑन कर रहे हैं तभी आउटपुट एक्टिव हो रहा है, और जैसे ही टाइमिंग कंप्लीट हो जाएगी तब वो डीएक्टिव हो जाएगा। और अगर हमें जब timer की टाइमिंग कंप्लीट हो गई है तब उस दौरान हमें एक आउटपुट चाहिए, तो हम इस timer का डन बिट लेंगे जो कि एक एटम फॉर्मेट में होगा, T0 and output 100.1।
तो अब कैसे ऑपरेट करते हैं, तो एक आउटपुट एक 10 सेकेंड्स के लिए ही ऑपरेट होगा। अगर हमें 10 सेकेंड्स के बाद आउटपुट ऑपरेट चाहिए तो उसके लिए हमने सेकेंड रंग में बनाया है। तो देखिए जैसे टाइमिंग कंप्लीट हुई तो सेकंड आउटपुट ऑटोमेटिकली एक्टिव हो गया। इस तरीके से हम टी ऑन timer का इस्तेमाल कर सकते हैं अपने लॉजिक के अंदर टाइमिंग प्रोवाइड कराने के लिए। अगर हमें फॉर कंडीशन के लिए टाइमिंग चाहिए तो हम वहाँ पे टीटी बिट का इस्तेमाल कर सकते हैं। That means कि एक आउटपुट हमें 10 सेकंड्स के लिए ऑपरेट कराना है, 5 मिनट के लिए ऑपरेट कराना है, then हम वहाँ पे इस टीटी बिट का इस्तेमाल करेंगे। और अगर कोई कहता है कि हमें एक प्रोसेस 5 सेकंड बाद ऑपरेट करना है, then हम वहाँ पे डन बिट का इस्तेमाल करेंगे।